नमस्कार दोस्तों, आपके एवं आपके परिवार के अच्छे स्वास्थ्य की शुभकामनाओं के साथ आज की वीडियो लेकर के आ रहा हूं आपके समक्ष, जिसका टाइटल मैंने दिया can NRI avail benefit of basic exemption limit और नॉट। यानी एक NRI को India में बेसिक एग्जम्पशन लिमिट, जैसे आप कह सकते हैं सर ढाई लाख रुपए की बेसिक एग्जम्पशन लिमिट है, उसका बेनिफिट मिलेगा अथवा नहीं मिलेगा, ये एक बड़ा ही इंटरेस्टिंग क्वेरी है। तो दोस्तों कवरेज में मेरे पास में पांच महत्वपूर्ण प्रश्न है। What are the prevailing slab rates, हमें यह भी पता हो कि साहब बेसिक एग्जम्पशन लिमिट के पर्पजेज से स्लैब रेट क्या है, कि वो स्लैब रेट के मद्देनजर फिर हम देखेंगे कि क्या NRI को उन स्लैब रेट का बेनिफिट मिलेगा या नहीं। What could be the types of income of NRI in India, whether slab rate benefit is available to a NRI और नॉट, जो मेन प्रश्न है। Can new slab rate benefit be availed by NRI, यानी NRI को जो नई स्लैब रेट्स आई हैं उसका भी बेनिफिट मिल सकता है या नहीं। And can rebate under section 87A, जो आप लोग जानते हैं साढ़े बारह हजार रुपए की रिबेट मिलती है अगर पांच लाख तक की टोटल इनकम है, तो क्या NRI को दोस्तों 87A की रिबेट का बेनिफिट मिल सकता है नहीं। आज इन प्रश्नों पर हम डिस्कशन करते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपके सामने रख रहा हूं कि what are the prevailing slab rates for the assessment year 21-22 and 22-23। Basically दोनों ईयर के लिए ये सेम ही है। मैंने इसको ओल्ड रिजीम लिखा है सर, और फिर मैंने इसी बात को न्यू रिजीम लिखा है। ओल्ड रिजीम का मतलब है सर कि पुरानी स्लैब रेट, और न्यू रिजीम का मतलब है दोस्तों नई स्लैब रेट। ओल्ड रिजीम में अगर मैं आपसे बात करता हूं तो ढाई लाख रुपए तक की टोटल इनकम पर नील, नई में भी नील, ढाई लाख से पांच लाख तक दोनों में पांच परसेंट। यहां से दोस्तों डिफरेंस आना शुरू हो रहा है कि ओल्ड स्लैब रेट में पांच से साढ़े सात के बीच बीस परसेंट रेट थी, जबकि नए में दस परसेंट की रेट है। इसी प्रकार से सर आगे हर जगह पांच पांच परसेंट की रेट का आपको डिफरेंस दस परसेंट पांच परसेंट की रेट का डिफरेंस मिलता जाएगा। मैंने ये स्लैब रेट केवल आपके रेफरेंस के लिए रखी है और ये कह सकता हूं कि पंद्रह लाख से ऊपर की आपकी अगर टोटल इनकम है तो आपको दोनों ही परिस्थिति में, चाहे आप न्यू स्लैब रेट में जाएं या ओल्ड स्लैब रेट में जाएं, तीस परसेंट की टैक्स रेट लगना शुरू होगी। अब दोस्तों मैं NRI की इनकम को किस प्रकार से देखता हूं कि what are the types of income of NRI in India from the point of view of claiming basic exemption limit for such NRI. Either such an income could be a special rate income और such an income could be normal rate income. आप बोलेंगे भाटिया जी इसको थोड़ा एग्जांपल से बताइए, तो मैं बताता हूं। जैसे मान लीजिए एज एन NRI आपने India में इन्वेस्टमेंट किया, आपको म्यूचुअल फंड बेचने से शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन हुआ, लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन हुआ, तो वो सर म्यूचुअल फंड अगर इक्विटी ओरिएंटेड म्यूचुअल फंड है तो ऐसी परिस्थिति में शॉर्ट टर्म पर आपको सेक्शन 111 में 15% टैक्स रेट लगेगा, लॉन्ग टर्म पर आपको सेक्शन 112 ए की वजह से 10% टैक्स रेट लगेगा। अब आप कहेंगे भाटिया जी नॉर्मल रेट बताइए कि नॉर्मल रेट वाली इनकम कौन सी होती है। जैसे मान लीजिए कोई NRI की India में प्रॉपर्टी है, वो उन्होंने किराए पे दी, साल का 10 लाख किराया आ रहा है, ये दोस्तों उनकी नॉर्मल रेट की इनकम कहलाएगी। तो आपके लिए ये समझना बहुत जरूरी है स्लैब रेट के पॉइंट ऑफ व्यू से कि क्या NRI ने जो इनकम कमाई India में वो स्पेशल रेट की इनकम है या नॉर्मल रेट की इनकम है।
अब मैंने आपसे जब क्लासिफिकेशन करा लिया स्पेशल रेट और नॉर्मल रेट का, तो मेरा मूल प्रश्न दोबारा आ गया, whether slab rate benefit is available to an NRI, क्या NRI को स्लैब रेट का बेनिफिट है? तो दोस्तों थंब रूल क्रिएट कर रहा हूं, अगर NRI की स्पेशल रेट की इनकम है तो बेसिक एग्जम्पशन का बेनिफिट नहीं मिलेगा, और नॉर्मल रेट की इनकम है तो बेसिक एग्जम्पशन लिमिट का बेनिफिट मिलेगा। अब मैंने इसी बात को लिखा भी यहाँ पे कि slab rate benefit is not available on following special rate income earned by a non resident in India. For an example, these are example only sir. Thumb rule मेरा चलेगा, स्पेशल रेट की इनकम पर बेसिक एग्जम्पशन लिमिट नहीं मिलेगा। Short term capital gain taxable under section 111 A, long term capital gain of section 112 और 112 ए। इसी प्रकार से special income which is taxable either under section 115 A to 115 E। तो मेरा बड़ा स्पष्ट मानना है सर कि अगर एज एन NRI आपके पास में इस प्रकार की इनकम है तो आपको बेसिक एग्जम्पशन लिमिट का बेनिफिट नहीं मिलेगा। अब दोस्तों ये थोड़ी सी इंटरेस्टिंग बात है कि जब जब सर स्लैब रेट का बेनिफिट लेने की बात हो रही है तो क्या नई स्लैब रेट का बेनिफिट नॉन रेजिडेंट को मिल जाएगा या नहीं? अभी मैंने आपके सामने नई स्लैब रेट शुरू में ही रख दी थी। तो नई स्लैब रेट के संदर्भ में जो सेक्शन आया दोस्तों, सेक्शन 115 BAC फाइनेंस एक्ट 2020 यानी असेसमेंट ईयर 21-22 से, यानी अभी जो मार्च खत्म हुआ है मार्च 2021, उसके लिए जब रिटर्नेज आएंगी तो क्या NRI स्पेशल रेट का बेनिफिट ले सकता है क्या? तो section 115 BAC does not restrict the benefit of new slab rate to a non-resident Indian even. Very important point sir. If as an NRI you have normal taxable rate income in India, on such an income you can certainly claim the benefit of basic exemption limit. So this is a very important point which through this particular video NRIs can certainly get benefited. अगला प्रश्न है दोस्तों मेरा, whether NRI may avail the benefit of rebate under section 87A. Here my straight away answer to you is that section 87A benefit, which is equivalent to 100% of tax payable or 12,500, where total income does not exceed 5 lakh, is available only to a resident individual. Hence, NRI can't avail the benefit of rebate under section 87A. अंत में दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि NRI के केस में आपको बेसिक एग्जम्पशन लिमिट का बेनिफिट मिलेगा या नहीं, इस विषय पर बनाई गई वीडियो आपको ज्ञानवर्धक लगी होगी। साथ ही इसे सुनने के लिए, देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। जय हिंद।